भारत का दक्षिन पूर्वी राज्य, क्रिशी प्रधान प्रदेश, तिरुमलाय की पवित्र भूमी, आंद्र प्रदेश थिप, जटपी हाइ स्कूल, उप्रा पल्ली, अनका पल्ली जिले के संगीच शिक्षक, श्रीकोंडा कांची संपत्राओ जी हमारे साथ ओनलाइन माध से जुड़ रहे हैं और आपसे प्रशन पूछना चाहते हैं, संपत्राओ जी, क्रिपे आपना प्रशन पूछिए। अपने चात्रों को परिक्षा देने में, तनाव मुस्ट बनाने में माधत कर सकता हूँ, फ्रप्यादा इस पर मेरा मार्मदर्शन पीछे, धन्यवाद सार। जो की सभागार में उपस्तित है, प्रधान मंत्री जी से एक प्रशन पूछना चाहती है, माम, क्रिपे आपना प्रशन पूछिए। Namaskar, Honorable Prime Minister Sir, I am Bondi Medhi, a teacher from Sipsagar District Assam. My question is, what should be the role of a teacher in motivating students? Please guide us, thank you. धन्यवाद माम, प्रधान मंत्री जी, क्रिपे आअब्रप्यदेश के संगी शिक्षक, श्री संपत्राव जी और सभागार में उपस्ते शिक्षका, बंटी मेथी जी द्वारपूछे गए इन प्रशनों में, वे परिक्षा के समय, शिक्षकों की भूमिका के विश्य में जानना चाहते हैं कि वे किस प्रकार विद्यार्थियों में विद्यार्थियों को तनाव मुक्त रहने में सहाइता करें क्रिपया समस्त शिक्षक वर्ग का मार्ग दर्शन कीजिए पहले तो मैं समयता हूँ जो संगीत के टीचर है वो तो अपने क्लास नहीं पूरी स्कूल के बच्चों का तनाव खतम कर सकते हैं कि संगीत में वो सामर्त है हां अगर हम कान बंद करकर कर संगीत में बैटे हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि हम होते हैं संगीत बज्टो रहा है लेकिर हम कहीं और होते हैं और इसलिए हम उसका आनन अनुगों नहीं कर बाते हैं मैं समझता हूं कि किसी भी टीचर के मन में जब यह विचार आता है कि मैं स्टूडन के इस तनाव को कैसे दूर करूँ मैं हो सकता है मैं गलत हूँ लेकिन शायद मुझे लगता है कि टीचर के मन में परिशा का तालखंड है अगर टीचर और स्टूडन का नाता परिशा के कालखंड का है तो सबसे पहले वो नाता करेक्ट करना चाहिए आपका स्टूडन के साथ नाता जैसे ही आप पहले दीन वर्ष के प्रारम में पहले दीन क्लास्रूम में एंटर करते हैं उसी दिन से एक्जाम आने तक आपका नाता दिरंतर बढ़ते रहना चाहिए तो शायर परिशा के दिनों में तनाव की नौबत ही नहीं आएगी आप सोचिए आज मोबाइल का जमाना है स्टूडन के पास भी आपका मोबाइल हो गई होगा क्या कभी किसी स्टूडन ने आपको फोन किया है कॉल पर कॉंटेक किया है कि मुझे यह तकलीप हो रही है मैं चिन्ता में हूँ कभी नहीं किया होगा क्यों क्यों कि उसे लगता ही नहीं है कि मेरी जिन्दगी में आपका को विशे स्थान है उसको लगता है कि आपका मेरा नाता सब्जेक्त है Maths है, Chemistry है, Language है जिस दिन आप syllabus से आगे निकल करके उससे नाता जोड़ोंगे तो वो अपनी छोटी मोटी दिक्कतों के समय भी जुरूर आप से अपनी मन की बात करेगा अगर ये नाता है, तो एक्जाम के समय तनाव की स्थिती पैदा होनी की संभावना ही खतम हो जेगी आपने कई डॉक्टर्स देखे होंगे उन डॉक्टर्न में डिगरी तो सब के पास होती है लेकिन कुछ डॉक्टर्स जो जनरल प्रैक्टिशनस होते हैं वो जादा सफल इसलिए होते हैं कि पेशन्ट आकर के जाने के बाद एकाथ दिन के बाद फिर उसको फोन करते हैं कि भई आपने वो दवाई ठीक से ले ली थी कैसा है आपका वो दूसरे दिल अपने अस्पता लाएगा तब तक इंतजार करने के बजाए बीच में एकाथ बार बात कर लेते हैं कि और वो बॉर्णिंग होता है ना वो उसको आधा ठीक कर देता है कि आप मेंसे कोई टीचर ऐसे हैं मान रिचे किसी बच्चे ने बहुत अच्छा किया और जाकर के उसी परिवार में बैठ करके कहा भई आज तो मैं मिठाई खाने आया हूं आपके बच्चे ने इतना शा जब आप बच्चे ने थे बताई होगा घर में जाकर करे का आज मैं यह करके आया हूं लेकिन इक टीचर खुझ अगर के बताता है तो उस परिवार में टीचर का आना टीचर का बताना उस बच्चे को भी ताकत देगा और परिवार भी कभी कभी और कुछ सोचता होगा हमें थोड़ा ज्यान देने की ज़र होता है तो आप देखेंगे एक गम से माहूर बदल जाएगा और इसलिए पहली बात यह है परिक्षा के समय तनाव दूर करने के लिए क्या करना उसके लिए तो मैंने बहुत कुछ कह चुका हूँ मैं उसके रिपीट नहीं करता हूँ लेकिन अगर वर्ष भर आपका उसके साथ नाता रहता है मैं तो कभी कभी पुछता हूँ कि टीचरों को कि आप तीस साल से टीचर है जो पहले बार आपके हाँ पढ़ाई करके गए होंगे शुरू में अब तो उनकी शादी हो गई हो गई क्या कोई आपका स्टूरेंट अपना शादी का काड़ देने आया था क्या कि 99 परसंट टीचर मुझे कहते हैं कि नहीं कोई स्टूरेंट नहीं आया मतलब हम जॉब करते थे हम जिन्दगी नहीं बदलते थे की अब तीचर का काम जाब बदलना नहीं है एक चीचर का काम करना नहीं एक टीचर का आलuge जिन्दगी को सवार्णा है जिन्दगी को सामर्ख देना रोज उप है आप आप वही परिवर्पन लाता है यै नैवाद है